ख़वरे खेथी के कारेकरब सबसे पहली आज के खेटी के खास ख़बर राज्य में चला जा थे क्रिशी विस्तार सेवा योजना भूर्गी पालन के विछावन विधी के तक्निकी जानकारी सिम्ला मिर्ज के सोनल वरायटी और पाला के सफल व्यवसाई खेटी क्रिशी के छेत्र मा हर्दम नवा नवा बदलाव आवत्री थे और ये बदलाव ला जान के किसान मन खेती करी तो माला बहुत फैदा होई 36 गडम किसान के फसल के प्रती अनभी किताला ध्यान मा रखके राज्य सरगार द्वारा क्रिशी विस्तार सेवा योजना चलाय जाते एकर अंतरगत किसान और प्रसार कारे करता क्रिशी विकास केंद्र, क्रिशक संगठन और पैरा टेकनेशियन के बीच चीवन्त संपर्क बना के सुचना के आदान प्रतान के व्यवस्ता करे जाही क्रिशी प्रसार बर, पंचायती राज संस्था और ग्राम पंचायत मा क्रिशक संगवारी बनाय जाही विकाष अधिकारी मन के नेवित ग्राम भरम्ण और भुक्ख्याले मन उपस्तिती रही काररे विशेस में उपलब्धी प्राप्त किसान मन प्रक्षेत मां पाट साला इस्थापित कर दुशर किसानला प्रकशिक्षित करे जाई क्रिसक खेत पाट साला सब्तामा एक दिन लगाए जाही अब यह है फसल अउधी याने फसल के तैयारी से क्रिसक परिवार पर एक विस्तार कारे करता के सेवा सुनिशित करे जाही हमर देश की परिस्तिती आवसित्ता और वातावरन लदेख के वज्ञानिक तरीकाले मुर्गी पालन करके बहुत लाब कमाया जा सकत है मुर्गी पालन बर ऐसे स्थान के चुनाव करना चाही जहां आवागमन के सुविधा हो पानी और विजली हो और अंडवा मांस भी केके विवजली हो चूजा के कमरा मां 24 घंटा हलका रोशनी होना चाहिए, पानी रोज ताजा भरे रहना चाहिए, मुर्गी लभोजन मां अनाज जे देना चाहिए, इकर ले मुर्गी स्वस्थ अगोजन्दार होते. क्रिशी के मसनी करण ले बहुत स्वीधा होते और एकर से समय, स्रम और लागत तीनों के बचत होते. दवाई के घोल हे, उमा डाल दे थे, और दूसर तरफ के पाईप के माध्यम ले खेत मा पौधा तक पहुचा दिये जाते. एकर बाजार मा कीमत पचास हजार ले साथ हजार रुपया तक के हे, तह ये उपकरण के सहायता ले, कम समय मा और कम आदमी के सहायता ले, अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते. नवा नवा किसम अपनाए ले और नवा नवा बीच के उपयोग करे ले, उखर से गुणवत्ता और उत्पादन दूनों में सुधार होते. सफलता, अगर कोनो किसान हा, नवा जानकारी के हिसाब से खेती किसानी करके सफलता प्राप्त करते, तो ओखर सफलता से आउ किसान मल्ला घलो प्रेड़ना मिलते. पालक के बाजार मा बहुत मांग होये के कारण जादातर किसार मन पालक के खेती बहुत ऐत मात्रमा करथे आइसने पलारी गाऊ के रामकुमार भाईया द्वारा पालक के खेती लगा उन्नत तरीका ले करथे जानकारी देवत ओहर बता थे के एगर खेती मारक रखा बहुत लग थे कीट और रोग राई ले फसल लबचाना बहुत जरूरी हो थे नहीं तो फसल के किमत सही नहीं मिले खात पानी के व्यवस्था, माटी के तियारी और कीट नासक दवा के तैयारी के समेंगे संगोला लगभग 6-7 जार रुपया के खर्चा परे है उगर अनुमान के मुताबिक पालक के बाजारमा विक्री ले उला लगभग 30 जार रुपया के फायदा हो जाही रामकुमार भईया के पालक के सफल खेतिहा तारिफ के काविल हवै आज की अंक मपसत के खेती संबंधी नवा नवा जानकारी लेके फेर मिलवो तब तक बर जै जोहार नमस्कार मंडी भाव आवाओ आज जानबो हमर प्रदेश के अलग-अलब मंडी मा धान फल और सबजीमन के का भाव है आज सुरजपूर क्रिसी उपज मंडी मा धान के निवन्तम भाव 1120 रुपया और अधिक्तम 1440 रुपया प्रती क्विंटल आज कुस्मी क्रिसी उपज मंडी मा धान के निवन्तम भाव 1105 रुपया और अधिक्तम 1510 रुपया प्रती क्विंटल आज बैकुंटपूर क्रिसी उपज मंडी मा धान के नियुनतम भाव 1235 रुपया और अधिकतम भाव 1615 रुपया प्रती क्यूंटल अब मुला दौबिदा जै जोहार आगे पानी गिरगे पानी और यचानी होगे पानी पानी रे गली खोर मालाई काना चाए बुढ़ु अलचाए जवानी आगे पानी संगवारी हो आज हम इसे चीज के बारे बताने वाला हान जोन खायक बारे मा बहुत पुष्टई देवाईया हो थे मैं कहा तो संगवारी हो मस्रूम के खेती मस्रूम के खेती कैसे करे याए वो कम जगहम घलो हो थे नानम प्रकायक हो रूत पादन घलो हो थे एकरे बारे मा आप जानकारी देवर हमार बीच में विसेशग्य के रूप मा वरिष्ट वैग्यानिक श्री डॉक्टर अगर तुह मन मस्रूम से खेती से संबंदित कुछ भी प्रकार के सवाल हो थे तो तुह मन सीधा फोन उठाके हमर से आज सवाल कर सकत हो और फोन नमर तुम जाना थो तब हो मैं बतावा थे तुम अल्ला एक आट सुन्य सुन्य दू तीन तीन नौ चार एक आट इही नंबर मा तुम अना मस्रूम से संबंदित कुछ भी सवाल कर सकत हो तो आज के कारिक्राम हम सुरू कर थे हम तहां किसान भाई आपका जानना चाहत हो कहां साय हो मैं ग्राम चर्मुडिया के दुर्गेश कमा चंद्रा कर रहो मैं आप मस्रूम का चीज़े ओकर अपन ग्रामिन परिस्थिती में कैसे प्रोडिक्शन करते तेलकर बारे में जानकारी चाहत हूं देखे मश्रूम एक फफूंद है और ये फफूंद हम सब जानते हैं कि 36 गड़ में हर कोई इसको बरसाथ के समय में जंगल से एक अत्र करता है वो फुटू के नाम से जाना जाता है लेकिन विग्यान की तरक्की के कारण विग्यान की प्रगती में इसको लिबार्टरी में इसका बीच बनाया गया बीच बनाके इसका परिक्शन किया गया परिक्शन के बाद इसको उत्पादन करने के लिए गाओं गाओं में उत्पल आया गया और उसको धान के पैरा में उत्पादन कर जो हमने उत्पादन किया उसको हम मश्रूम बोलते हैं जो प्रकृतिक रूप से होता है उसको फुटू कहते हैं मश्रूम हम उत्पादन कर सकते हैं हर कोई अपने गाउं में उत्पादन कर सकता है और इससे लाब ले सकता ह हाँ सांगी आप का जानना चाहत हूँ डाक्टर शाहब मैं चर्मुरिया साहम है ग्राम चर्मुरिया से मोर नाम अरुन कमार है ये मस्रूम लग कहां पर उत्पादन करे जा सकते हैं गाउधियाद की घर में या चछट के बीचे में मस्रूम को अपने गाउं में चोटा जगा है वहां पर ही उत्पादन कर सकते हैं सिर्फ ये है कि इसमें डारेक्ट सुर्या का प्रकास नहीं आना चाहिए जैसे बीज बाई दस का अपना जो चोटा चोटा घर होता है उसमें अपन उत्पादन कर सकते हैं और 36 गड़ के हर किसान भाई इसको अपने घर में उत्पादन कर सकते हैं चाह रहना चाहिए और डारेक्ट सुर्या के प्रकास नहीं आना चाहिए थोड़ा से जिन ताप मान है ओखर एकर लिए 30 डिग्री से कम होना चाहिए जिन अपन 36 गड़ के लिए अभी गर्मिक दिन में छोड़के रहे थे और हर किसान भाई इलापन घर में उगा सकते हैं हां संग आपका जन्ना चाहता है मुन नाम प्रेंगा साओवे ग्रांचाव मुर्याप धंतरी जिलक रहने वालों बीजा कहां उपलब्ध है और क्या रेट में मिलता है देखिए जो बीज है मैंने जैसे आपको बताया है कि लैब में बनाया गया है तो इंद्रा गांधी क्रिश्व विश्व देल रायपूर की मश्रूम लैब में ये उपलब्ध रहता है इसकी इसे आप वहां से ले सकते हैं और अपना उसको पाधन कर्सक्श पंदरयर रुपय का एक पैकेट पंदरयर रुपय का जिसको दो किलो पैरा कुट्टी में मिलाया जाता है अहां संग्या आप पूछा। और इसको अपन आस्टर मस्रूम कहते हैं। नात्रा रही थे ना बहुत कम रही थे एकर लिए सक्कर की बीमारी जिन जिसे आथे वो अलग कम करें के सक्ती भी रखते हैं। और दूसरा बात हमरे जिन डाइजेशन पावर है जिसे पाचन सक्ती ओला बढ़ाय के छमता है। और इसे कई प्रकार के जिन आजकाल बीमारी आथे वो अखर भी अपन सरीर में अगेंस्ट प्रतिरोधक छमता डेबलब करें के पावर रखते हैं। तो वो दृष्टी से आजकाल आप देखो मस्रूम के काफी महत्व है जिसे अपन टीवी पेपर वगरा सब मत देख थन के ज़्यादा ज़्यादा और प्रोडक्शन जिसे प्रोडक्शन एकर है तो करीब करीब जिसे मान लो 5 किलो पैरा ले थन है ना धान के पैरकुट्ट और चाहे धान या गेहूं के भूसा तो 5 किलो पैरा कुट्टिम कम से कम अपन जिसे शुरुआत में स्टार्ट कर वो तो 3 किलो मस्रूम के उत्पादनापन कर सकता है जे खर 1 किलो के कीमत कम से कम 100 रुपिया है और उखर जिन लागा थे तो इन बहुत कम है मालो जिसे अपन घ्रेका ते तो 300 रुपिया की जुप दे ने से मिला थे तो 300 रुपिया कम से कम अपन सिर्फ 100 रुपिया के उकर कीमत है जी यह लागात खर्चात है जी गाए और ऑंक 200 रुपिया कर प्रापर आं ठीक ठीक हाला हलो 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 हु मैड के घ्र Prime Americans I was you ताजा किसे बहुत दिन तक रखे जाए और गले के कहीं संभावना के कुछ दिखत दिखर से कैसे बाचे जाए कि जन्ना चाहते हैं देखे मश्रूम जो है वो ज्यादा समय तक नहीं रखा जा सकता है हम उसको 24 गंटे से 36 गंटे तक बिना खराब हुए रख सकते हैं क्योंकि उसमें प्रोटीन की मातरा अधिक होती है इसलिए वो जल्दी महेटने लगता है जल्दी उसमें बैक्टीरिया की ग्रोथ होने लगती है इसलिए अगर आपको ज्यादा समय रखना है तो रेफ्रीज़िरेटर के अंदर में 8 दिन तक रख सकते हैं अगर आपके बास ज्यादा मातरा में मश्रूम है तो आप उसको धूप में सुखा सकते हैं सुखा हुआ मश्रूम 6 महने तक रखा जा सकता है लेकिन सुखाने के लिए एक बात आपको ध्यान में रखने होगी कि पूरी तरह से सौ प्रतिशत सूख जाए एकदम कड़ाक हो जाए पूरा पानी उसका उड़ जाए तभी उसको सुखा हुगा माने गीला होगा तो फिर खराब हो जाएगा मैं भागवश साहो गाम बरोदा विकास खंड नर्सिवा राइपूर करहिया हूँ मैं डाक्टर साहब आपसे जानना चाहता हूँ कि हमा 36 गड़ सरकार दोरा मस्रो मुत बादन के लिए किसान भाई मला कोई कोई अनुदान या या कर बिकरी के लिए कोई इसे जगा के अंदर से उत्पादन की ट्रेनिंग का प्रवस्ता किया प्रसिक्शन मिलता आपको प्रसिक्शन आप जिला पंचायद आ जनबत पंचायद के माद्यम से आपने गाउं में प्रोग्राम रखवा सकते हैं उसकी सुविदा पूरी मिलती है सीखने के लिए पूरा पंदरा दिन का एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है वो किया जाजा आयोजित किया था क्योंकि इसमें लागत बहुत कम है एक हजार रुपे में आप पांच किलो छे किलो प्रती दिन उत्पादन का कारे कर सकते हैं उसमें कोई अनुदान की नहीं है सबसे बड़ी जरूरत होती है तक्निकी ग्य कि जो आपको प्रसिक्शन के माध्यम से उपलब्द कराया जाता है जी हां संग्या आप जानना चाहा तो का पूछा हां नकुल वर्मा मुन नाम है ग्राम बरोदा विधान सबक रहिया हूं मुला यह जानकरी चाहिए कि मसरूंगला घर के अंदर भी पैदा वारी करे जा सक है ठीका जिसे अभी अभी जिसे चर्चा करते हैं अभी बता हैं कि बढ़ी पंदरा बाई बीस की जिसे अपन चुटे-चुटे कुरिया रहे थे हैं और डारेक्टर सुर्या के प्रकास जिनमन नहीं आए और नीचे अपन रेत डाल दे जाए हैं और चारो तरह पैसे जिसे गर्मिक दिन में भी अपन उत्पादन कर सकता हैं पूरा साल भर सिर्फ मैं और जून के महिनल छोड़के ओमा भी थोड़ा सा अपन वेवस्था कर ले जाए जिसे नीचे रेत डाल दे जाए पानी डाल दे जाए चारो तरप से दी बोरा और डाल के फिर पानी दे जाए इस पालिठीन बैग में उसको भर लेते हैं भरने के बाद उसको बहुता झाली में तांग डेते हैं और लगा तार दो बार पानी देते रहते हैं तो इस इसथित्य में अपना तात्मान भी तरह भी बीने रहता है और जो आधरता जिसको इन लोग नमी कहते हैं वो भी मैंटेन रहता है और अपन इसके उत्पादन कर सकते हैं आप जानना चाहत हूं कि मसूरूम ला कतिर दिर तक रखा सकत हैं और ज्यादा रखे कुपा जैसे का भी भाईया कॉल करके पुछेरी से वही लोग जाना चाहत हूं कि देखिए जैसे में आपको बताया कि मश्रूम में इकर सवाल के पहली हो आरे किसां भाईक सवाल तेला पहली लिली थान हाने हां हलो ओ ओ ऊपधिदा पुछा पुछाओ न कापुछा चाहता हूं क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में प्रोटीन होता है और प्रोटीन अधिक होने के कारण उसमें बेक्टीरिया जल्दी गुरू होता है इसलिए उसको जो हमें ज्यादा समय तक नहीं रख सकते चतिस घंटे ज्यादा से ज्यादा रखा जा सकता है बिना रेफ्रिजिरेटर के अगर हम फ्रीज में रखेंगे फ्रीज की सुविदा हमारे पास है तो हम उसको छे-साथ दिन तक रख सकते हैं लेकिन हमारा उत्पादन अधिक हो गया है हमको फ्रीज भी नहीं है इमारे पास तो हम धूप में उसको सुखा सकते हैं। अच्छी तरह सुखाने के बाद हम उसको छे महीने तक उपयोग कर सकते हैं। मस्रूम के बड़ी भी बना सकते हैं। मस्रूम के पापड़ भी बना सकते हैं। तो एकर से उखर स्वाधिस्ट भी बढ़ जते हैं। और जिन उखर नुट्रिटिवल इर्पोस्टिक्ता हैं। वह भी बढ़ जते हैं। तो यह द्रिश्टी से जन अपन कई परकार के जन खाय भी एक्षानी से बढ़ जते हैं। हाँ संगी आप जान का जानना चाहिए। इसमें सोडियम और पोटेशियम दोनों होता है। प्रचुर मात्रा में इसमें प्रोटीन होता है। और प्रोटीन भी उच्च कॉलिटी का प्रोटीन होता है। क्यों उच्छ क्वालिटी का होता है क्योंकि ऐसा प्रोटीन और किसी में नहीं होता है। दूसरा इसमें क्यास क्वानिज होता है इसमें वैटामिन होता है। तो ये सारे गुण एक साथ एक जगे पर इश्वर ने केवल मिश्रूम में रखे है हैं। और हम इसको घर में उगा सकते हैं, हमारे पहुंच के अंदर है, इस से हम हमारा कूपोशन बच्चों का माइलाओं का दूर किया जा सकते हैं। जिसे अपन बजार में ले जाके बेचे जा सकते हैं। बजार के कोई कमी नहीं है। में संद्राम यादो बरोदा से मश्रूम के खेती में हमने लगते कामदानी में सकते हैं। आंदनी देखिए हमको मश्रूम की खेती जो है वो अतिरिक्त आमदनी के लिए करने है। हम इसको हमारा घर का काम करते हुए घर दोआर का मैलाएं काम करते हुए अपने जो आपका काम चल रहा है उसको करते हुए ये अतिरिक्त समय में आप इसको कर सकते हुए। सारा दिन समय लगाने की जरूरत नहीं है। क्योंकि हमने इसकी विध्य इतनी सरल है कि हमने रात को पैरग भिगो देना है। सुबह पानी गिरा देना है, सुखा देना है। ये हमारे घर के काम के साथ-साथ कर सकते हैं। सुखने के बाद में हमने बीच मिलाना है पॉलितिन बैग में बार देना है और बंद करके उसको रख देना है 15-20 दिन तक 18 दिन तक रहेगा वो पैरा में बीच पूरा बढ़ जाएगा बढ़वार होके वो पूरे पैरा को सफेद कर देगा जब सफेद हो जाएगा थैली को काट के हमने घर में लटका देना है उसको लटकाने के समय में हमें दिन में दो बार तीन बार पानी डालना है और उसमें कितना समय लगता है ज्यादा समय नहीं लगता है हमारे को अतिरिक चांद में आमदनी का स्रोत बनाते हुए हमारा जो खर्च आता है मैंने बताया आपको एक हजार पर हम खर्च करेंगे तो चार से पांच किलो पादन प्रती दिन ले सकेंगे लगातार ले सकेंगे और हमको लगबग तीन से पांच हजार पर इस से महीने भर में आमदनी बहुत सरलता से हो जाए कि बिना किसी हमारा अतिरिक्त समय में कम से कम जगे में कम से कम समय में हमने हमारी रोजी नी छोड़नी हमने हमारा कारोबार नी छोड़ना हमारे घर के अंदर बैठे हुए अतिरिक्त आम दनी के लिए सबसे बढ़िया यह ज़िए आपका जानना चाहते है मुझन नाम योगेस्वर निर्मल का रहे हैं, ग्रामपूरी जीरे धमतरिक रवया हूं, और मैं जानना चाहत हूं कि मस्रूम के प्रकार के होते हैं? ओला भी उगा सकते हैं, लेकिन जे सबसे ज़्यादा जिन है वो अस्टेल मस्रूम, उखर बाद एक होते हैं, पैरा मस्रूम, आप देखते हो कि जैसे ही बरसात आते हैं, वो समय पैरा के धेर मां चुटे-चुटे मत मैला के होते हैं, गाउवाले काफी चाहों से खाते हैं, ओला पन पैरा मस्रूम बोलता हैं, और एक होते हैं, बटन मस्रूम, जिन ला कम ताप मान मां उगाया जाते हैं, जिसे बड़े-बड़े कोल्ड इस्टोरेज हैं, और जिन उत्तर भारत में जहां पर टिंपरेचर 20 डिगरी से कम रहे थे, वो जगह मां उगाया जाते हैं, तो एक प्रकार से टे चार-पास प्रकार के जिन मस्रूम है उगा सकते हैं, जिन नाम है, विनोत कुमार मैं ग्राम सम्मर पूर धंतरी से हूं, मैं जानना चाहत हूँ, जिसे मस्रूम खाय केहरे, आश्टर मस्रूम उला जिसे एक बनाय में कौन-कौन से सावधानी बरतना पढ़ते हैं. देखिए मश्रूम उगाने इसमें में साउधानी ये रखना है कि हमने जब पानी निथारना है, हमने पैरा रात को भिगोया, स ब्यूद होस को सुखाने के लिए निथारा, हम को निथार के समयं इतना पानी नहीं होना चाहिए कि वो पूरा नमी रहे उसमें पानी नहीं रहे सबसे बड़ी सावधानी यह है अगर पानी पैरा के साथ रहेगा तो पैरा को सड़ा देगा आपका उत्पादन नहीं आएगा दूसरी साउधानी ये है कि हमारा जो पॉलिफिन बैग में भरेंगे जब तक सफेद नहीं हो जाए पैरा तब तक हमको थैली नहीं काटना तीसरी साउधानी है जब हम थैली काटेंगे उसको ऐसी जगह रखेंगे जहां पे दूप नहीं आए ज्यादा हवा नहीं आए और तीन से चार बार समय के हिसाब से गर्मी के हिसाब से हमें उसमें पानी देना है पानी में सीचना है उसको नहलाना नहीं है डूपकी नहीं लगाना है पानी को हमने सीचना है या स्प्रेयर से सीचो या मगगे से सीचो ऐसा इसको करना पड़ता है ये सब साउधानी जरू पर बहुत बहुत धन्यवाद जय जोहार तो संगी हो आपने मूल कामला करत करत ज्यादा फैदा कर लेना है तो कम जगह में कम पईसा में उत्पादान देने वाला मसुरूम के खेती तुहुमन करो आज बसत के आन दिन एक नमा जानकारी लेके आपो तक तक बर जम्मो कर. झाल झाल